sawan purnima के दिन कुछ चीजें घर लाना बहुत शुभ माना गया है। कहते हैं इस दिन कुछ चीजों को घर लाने से मां लक्ष्मी का स्थायी निवास होता है। साथ ही व्यक्ति को कभी भी दरिद्रता का सामना नहीं करना पड़ता। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। हिंदू धर्म में sawan purnima का विशेष महत्व है। इस दिन देश भर में रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस बार sawan purnima पर 200 साल बाद दुर्लभ संयोग बन रहा है। इस कारण sawan purnima का महत्व कहीं ज्यादा बढ़ गया है। बता दें कि इस बार पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त के दिन पड़ रही है। इस जदिन मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कई ज्योतिषीय उपाय किए जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पूर्णिमा तिथि मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु को समर्पित है। इस दिन व्रत और कुछ ज्योतिषीय उपाय से मां लक्ष्मी को प्रसन्न किया जा सकता है। इस दिन गंगा स्नान का भी खास महत्व बताया जाता है। बता दें कि इस दिन गंगा स्नान के बाद दान आदि करने से पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। धार्मिक मान्यता है कि sawan purnima के दिन कुछ चीजों को खरीदकर घर लाने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। साथ ही धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। ऐसे में जानते हैं पूर्णिमा के दिन किन किन वस्तुओं को घर लाया जा सकता है। sawan purnima के दिन खरीद लाएं ये चीजें। पलाश का फूल। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पलाश का फूल मां लक्ष्मी का अति प्रिय फूल है। sawan purnima के दिन ये फूल को मां लक्ष्मी को पूजा के दौरान अर्पित कर दें। अगर संभव हो तो इस पौधे को घर पर भी लगाया जा सकता है। मान्यता है कि इसे घर में लगाने से व्यक्ति को आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। साथ ही तरक्की के सारे रास्ते अपने आप खुलने लगते हैं। एकाक्षी नारियल धन की देवी मां लक्ष्मी को नारियल चढ़ाना शुभ माना जाता है। यह उनका अति प्रिय है। माना जाता है कि जिस घर में एकाक्षी नारियल मां लक्ष्मी को चढ़ाया जाता है वहां कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। यदि व्यक्ति अपनी तिजोरी भरे रखना चाहता है तो sawan purnima के दिन नारियल लाकर तिजोरी में रख दे। सोना चांदी। यदि व्यक्ति का मन बन रहा है कि वह सोना चांदी के आभूषण खरीदे तो sawan purnima का दिन इसके लिए सबसे शुभ माना जाता है। इस दिन अगर सोना चांदी खरीदते हैं तो घर में मां लक्ष्मी का निवास हमेशा बना रहेगा। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।